Angular में component कैसे बनते हैं या आम ज़ुबान में कहें तो पेज कैसे बनते हैं। Angular की कन्वेंशन है कि Angular page को component कहता है। तो component हम दो तरह से बनाएंगे, आप इनमें से किसी एक के साथ जा सकते हैं। एक हम Manually बनाएंगे कि हम खुद फाइल बनाएंगे, और दूसरा हम Angular CLI से बनाएंगे। पहले हम Manually बनाते हैं। आपने जितने भी component बनाने हैं वो ऐप फोल्डर में बनाने हैं। तो आपने ऐप फोल्डर में जाना है और यहाँ पे आपने एक फ़ोल्डर बनाना है। जैसे अभी हम एक होम पेज बनाएंगे। ये component के साथ component का कीवर्ड होना चाहिए। Angular की तरफ से Angular ये कन्वेंशन यूज़ करती है, तो आप जितने भी पेजेस बनाएंगे उनके साथ आपने एक component लाजमी लिखना है। अगर आप ना भी लिखेंगे तो कुछ नहीं होगा, लेकिन ये कन्वेंशन है स्टैंडर्ड, तो आ, आपको इसको फॉलो करना चाहिए। अगर आप नहीं भी करेंगे तो भी आपकी एप्लीकेशन वर्क करेगी, लेकिन आप स्टैंडर्ड से हट जाएंगे। इधर आपने तीन फाइल्स बनानी है, एक HTML, एक CSS, एक TS file. तो ये एक आपका component है, एक पेज है। इसमें अब हम बॉयलर प्लेट कोड ऐड करते हैं। बॉयलर प्लेट कोड वो कोड होता है जो एप्लीकेशन में सेम कोड मल्टीपल प्लेसेस पे यूज़ होगा, लेकिन थोड़ी बहुत चेंजेस के साथ। तो component का अगर आप हम कहें तो ये एक बॉयलर प्लेट कोड है जो Angular के हर component पेज में यूज़ होता है। इसको आप यहाँ से कॉपी करें और आपका जो component है उसमें पेस्ट कर दें। सिलेक्टर, सिलेक्टर में आपने नेम देना है आप अपने component का, जैसे होम, मैं इसको ऐप होम दे देता हूँ। अभी हम जो एप्लीकेशन बनाएंगे उसका नाम डेव शेयर रखेंगे, तो, तो उसके लिए हम डी एस कर लेते हैं। तो ये हमारा एप्लीकेशन का कन्वेंशन है सिलेक्टर्स के लिए, component के लिए। इस, ये इसलिए हमें करना चाहिए क्योंकि बाज़ औक़ात हम थर्ड पार्टी library इंक्लूड करेंगे, अगर उनका सिलेक्टर भी सेम हुआ और हमारा सिलेक्टर भी सेम हुआ तो वो कन्फ्लिक्ट कर जाएंगे। तो आ, हम अपनी एप्लीकेशन project के हिसाब से उस कन्वेंशन को ऐड करते हैं।
टेम्पलेट यूआरएल में एचटीएमएल का मैं लोकेशन दूंगा और स्टाइल में मैं एस सी एस एस की मैं।
अगर आप Angular में कोई पेज ऐड या component ऐड करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको Angular के रूल्स को फॉलो करना पड़ेगा, क्योंकि Angular एक framework है।
framework आपकी एप्लीकेशन का फ्लो को कंट्रोल करता है। आपने कौन सी चीज़ कहाँ पे यूज़ करनी है, पेज आपने ऐड करना तो वो कहाँ कैसे ऐड करना है और किस जगह ऐड करना है, और आपकी सारी एप्लीकेशन को आपका framework मैनेज करता है। कोई चीज़ भी आपने ऐड करनी है तो framework के रूल्स को आपको फॉलो करना पड़ेगा। तो जितना भी कंट्रोल होगा फ्लो का वो सारा framework कंट्रोल करेगा। इसके बरक्स library में आप इंचार्ज होते हैं कि आप पे डिपेंड करता है कि आपने कब library का कोड यूज़ करना है, कब library को आपने कॉल करना है। जैसे जे क्यूरी का कोड आप जब चाहें आप उसके कोड को यूज़ कर सकते हैं आप अपनी एप्लीकेशन में। लेकिन Angular में Angular एक framework है, ये आपको इन्फोर्स करेगा कब आपने कैसे और पेजेस को यूज़ करना है। framework में framework इंचार्ज होता है आपकी एप्लीकेशन का, वो सारा फ्लो को कंट्रोल करता है, और library में आप library को कंट्रोल करते हैं, आप इंचार्ज होते हैं।
आपने अपने component को डिक्लेरेशन की एरे में ऐड करना है।
और जो हम थर्ड पार्टी पैकेजेस, लाइब्रेरीज़ और Angular के component और Angular की जितनी भी चीज़ें जो यूज़ करेंगे हम उनको इंपोर्ट करेंगे, जो हम खुद बनाएंगे उनको डिक्लेयर करेंगे। अगर हमने जो कोई चीज़ बनाई हुई है उसको हम किसी और मॉड्यूल में ऐड करेंगे तो पहले डिक्लेयर करना है, फिर उसको एक्सपोर्ट करना है। एक्सपोर्ट यहाँ आगे जाके हम ऐड करेंगे और फिर वो जिस, आ, जिस मॉड्यूल के अंदर हमने उसको यूज़ करना है वहाँ पे जाके हम इंपोर्ट करेंगे। तो यहाँ पे एक एक्सपोर्ट की भी अरे है, इसको हम बाद में देखेंगे जब हम मल्टीपल मॉड्यूल्स बनाएंगे और उसमें हम जब लेज़ी लोडिंग ये चीज़ें ऐड करेंगे तब हम इस चीज़ को देखेंगे। जैसे Angular में कॉमन मॉड्यूल्स और फीचर मॉड्यूल्स क्या होते हैं, वो जब हमारी एप्लीकेशन ग्रो कर जाएगी तब हम उन चीज़ों को देखेंगे। तो हमें उस पेज को यहाँ पे डिक्लेयर करना पड़ेगा। तो विजुअल स्टूडियो कोड में अब काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंस आ गई है।
ओके, तो हमने जो हो, होम component में हमने ये जो कॉपी पेस्ट किया था, तो यहाँ पे हमने अपने component का नेम चेंज करना है। तो ज़्यादातर आप जब आप कोड कॉपी पेस्ट करते हैं तो वो इस तरह के बग क्रिएट कर देता है। तो इसको हम ऑन करते हैं क्रोम। तो ये लोकल होस्ट 4200 पे रन कर रही होगी। तो इधर आप देख सकते हैं ये एप्लीकेशन चल रही है। अब ये जो हमने सिलेक्टर ऐड किया था, ये सिलेक्टर जहाँ भी हम इस सिलेक्टर को as H T M L element बनाकर ऐड करेंगे तो क्या करेगा कि वो आपके इस component, इस पेज का कोड वहाँ पे इंजेक्ट कर देगा। जैसे अब मैं यहाँ पे, तो जहाँ पे मैं ये सिलेक्टर को ऐड करूँगा एच टी एम एल में, तो क्या करेगा कि ये जितना भी इस component का कोड है वो सारा यहाँ पे इंजेक्ट कर देगा। तो इधर आप ये देख सकते हैं, तो वो जो हमने होम component ऐड किया था वो यहाँ पर आ रहा है। अगर इसमें इंस्पेक्ट करूँ तो इधर आप ये देख सकते हैं ये हमारा component है और Angular ने क्या किया है कि जितना भी डी एस होम में कोड था वो यहाँ पे इंजेक्ट कर दिया। बिल्कुल ऐसे ही जैसे ये हमारा मेन component है, ऐप component, और इसमें ये ये सिलेक्टर है और ये सिलेक्टर जा रहा है इस इंडेक्स फाइल में और इस इंडेक्स फाइल में ये component है। तो वो सारा, तो ये फ्लो ऐसे बनता है कि H T M L Angular क्या करती है कि ये को इस component को इंजेक्ट करती है इसमें, और इस component में इंजेक्ट हुआ है हमारा ये होम component. तो पहले Angular पहले ये component इसमें इंजेक्ट हुआ और फिर इसके बाद ये index dot H T M L में आया।
कॉपी बना सकता हूँ, इंस्टेंस बना सकता हूँ। Angular को कोई इशू नहीं है, आप जितनी मर्ज़ी चाहें इसको कॉपी पेस्ट करें, जितनी मर्ज़ी जगह आप इसको यूज़ करें। तो ये जो चीज़ है ये रीयूजेबिलिटी में आती है कि आपने एक component बनाया, उसको आप मल्टीपल प्लेसेस पे आप अपनी एप्लीकेशन में इजीली यूज़ कर सकते हैं। जब हम कस्टम component हम देखेंगे तो हम ये इस उस चीज़ में उस वक्त हम ये देखेंगे कि इनसे हम कम्युनिकेट कैसे कर सकते हैं, इनसे हम हम कम्युनिकेट कर सकते हैं, इनको डाटा सेंड भी कर सकते हैं और ये हमें डाटा रिटर्न भी कर सकते हैं। अब हमने Manually component बनाया, फिर उसको हमने डिक्लेयर किया है ऐप मॉड्यूल में। इसके बरक्स हम देखते हैं कि हम Angular CLI से कैसे बना सकते हैं। इसको हम डिलीट करते हैं, इसको हमें ऐप मॉड्यूल में से भी रिमूव करना पड़ेगा। ओके, अब हम देखते हैं कि Angular CLI से हम कैसे component बना सकते हैं। तो पहले हमें ये स्टॉप करनी पड़ेगी। तो Angular CLI, जब Angular CLI की हमें कोई भी कमांड चलानी हो तो उसका कीवर्ड हमें लिखना पड़ता है एन जी। जब भी हमें नोड की कमांड चलानी है तो हमें नोड टाइप करना पड़ेगा। अगर हमने एन पी एम की कमांड चलानी है तो हमें एन पी एम फर्स्ट में लिखना पड़ेगा। अब हम Angular CLI को यूज़ करना चाहते हैं तो हमें क्या करना होगा कि हम एन जी स्टार्ट में लिखेंगे, G for generate, C for component, उसके बाद हमने उस component का नेम देना है। और तो Angular क्या करेगी कि चार फाइल्स ऐड कर देगी और एक फोल्डर बनाएगी ऐप फोल्डर में और उसमें चार फाइल्स ऐड कर देगी। तो इस इसको भी हम डिसेबल कर सकते हैं, जो टेस्टिंग फाइल बनाती है। तो इसने एक component बनाया और उसमें एक ये टैग ऐड कर दिया और उसके बाद इसने क्या किया कि ऐप मॉड्यूल के अंदर इसने इसको डिक्लेयर भी कर दिया। तो इसने जो हमने हमें पाँच मिनट लगे एक component बनाने में, वो इसने चंद सेकंड्स में कर दिया। ओके, अगर मैंने एन पी एम की कोई कमांड चलानी है तो मैं स्टार्ट में एन पी एम लिखता हूँ।
पैकेज डॉट जेसन में ये कमांड आप N P M run script करेंगे और स्टार्ट राइट करेंगे तो आप ये वाली कमांड में उनका आप नेम दे सकते हैं। अगर मैं बिल्ड करूँगा तो ये क्या करेगा, N P M run script build, तो ये करेगी कि इस कमांड को एन जी बिल्ड को ये चला देगी। जब हम ये प्रेस करेंगे तो ये एन जी सर्व को रन करेगी। ओके, तो project के अंदर कोई एरर नहीं आई। कंसोल में आप देख सकते हैं कोई एरर तो नहीं आई। आप कमांड प्रॉम्प्ट में भी ये एरर शो कर देता है और बाज़ औक़ात ये जिस ब्राउज़र में आपने एप्लीकेशन को रन किया तो उसमें भी ये एरर शो करता है। तो अब हम ये करेंगे कि अब ये देखें Angular ने अपनी कन्वेंशन के हिसाब से component बनाया है। उसने ये होम के साथ component आप कीवर्ड देख सकते हैं। यहाँ पे वो ऐप सिलेक्टर के अंदर उसने खुद ही ऐड कर दिया है। इसको हम डी कर देते हैं और इस सिलेक्टर को हम सिलेक्ट करते हैं और तो ये भी बिल्कुल ऐसे काम करेगा। तो ये आप चीज़ दे सकते हैं कि जो Angular CLI हमारा कितना टाइम सेव करती है। तो अभी हमने दो तरीकाकार देखे हैं कि कैसे हम Angular के अंदर पेज बना सकते हैं और कैसे उसको हम ऐप मॉड्यूल में उसको डिक्लेयर कर सकते हैं और कैसे हम उसको रन कर सकते हैं।